मारवाड़ी घोड़ा बारहवीं शताब्दी की शुरुआत में मारवाड़ क्षेत्र में सख्त प्रजनन को बढ़ावा दिया गया। मारवाड़ी घोड़े युद्ध में अपनी वफादारी और बहादुरी के लिए जाने जाते हैं। इसे उत्तर पश्चिम भारत में राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र के घोड़े की मारवाड़ी या मालानी नस्ल कहा जाता है। यह गुजरात की काठियावाड़ नस्ल की एक बहुत ही करीबी नस्ल है, जिसके कान अंदर की ओर मुड़े हुए होते हैं, जो कभी-कभी एक दूसरे को छूते हैं। पश्चिमी भारत के मारवाड़ क्षेत्र के पारंपरिक शासक राठौड़ मारवाड़ी प्रजनन करने वाले पहले व्यक्ति थे। यह कठिन सवारी वाला घोड़ा है। नर घोड़े का वजन औसतन तीन सौ पैंसठ किलोग्राम होता है, जबकि मादा घोड़े का वजन औसतन 340 किलोग्राम होता है और नर घोड़े की ऊंचाई 150 सेंटीमीटर और मादा घोड़े की ऊंचाई 140 सेंटीमीटर है। मारवाड़ी घोड़े की उत्पत्ति को देखना या समझना आसान नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि ये वंशज राजस्थान के मारवाड़ और मेवाड़ क्षेत्रों के राजपूत योद्धाओं के घोड़ों के हैं। काठियावाड़ी घोड़े की तरह मारवाड़ी घोड़े पर भी कुछ अरबी प्रभाव दिखता है। ऐसा कहा जाता है कि सोलहवीं शताब्दी के अंत में अब्दुल फाजिल मुबारक ने अपनी आईन अकबरी में कहा है कि सबसे अच्छे घोड़े कच्छ क्षेत्र के थे। मारवाड़ी घोड़ों में बहुत साहस होता था और वे बहुत बहादुर और अपने मालिक के प्रति वफादार होते थे। राठौड़ों का मानना था कि मारवाड़ी घोड़े युद्ध के मैदान को तभी छोड़ेंगे जब उनके मालिक को उन्हें ले जाने के लिए जीत, मौत या घायल होना पड़ेगा। इस नस्ल की उत्पत्ति संभवतः उत्तर पश्चिम भारतीय क्षेत्र जैसे अफगानिस्तान, सीमा, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान से हुई होगी और इसका नाम मारवाड़ क्षेत्र से लिया गया है। राठौड़ और राजपूत मारवाड़ी घोड़ों के सफल प्रजनक थे। राठौड़ों को महान भारतीय थार रेगिस्तान में रहने के लिए मजबूर किया गया था और मारवाड़ी घोड़ा उनके अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण था और बारहवीं शताब्दी के दौरान उन्होंने प्रजनन प्रक्रिया के लिए सख्त नियमों का पालन किया। घोड़ों को दिव्य प्राणी माना जाता था और केवल राजपूत परिवारों और क्षत्रिय योद्धाओं को ही सवारी की अनुमति थी। सोलहवीं शताब्दी में मुगलों ने उत्तर भारत पर कब्जा कर लिया और उन्होंने मारवाड़ी घोड़ों के प्रजनन के लिए पूरक के रूप में तुर्कमान घोड़े खरीदे। वर्ष 1900 के बाद अंग्रेजों ने अन्य नस्लों को प्राथमिकता दी और मारवाड़ी और काठियावाड़ी को हटाने की कोशिश की। भारत में रहने वाले ब्रिटिशों ने इसके बजाय थावरो घबरीट और पोलो टट्टू को प्राथमिकता दी और मारवाड़ी घोड़े की प्रतिष्ठा को कम करने की कोशिश की। वर्ष 1930 के दौरान प्रजनन प्रथाओं में खराब गुणवत्ता के कारण प्रजनन स्टॉक के साथ मारवाड़ी नष्ट हो गए।
भारतीय स्वतंत्रता के दौरान कई जानवर मारे गए और कई लोगों ने अपनी जान और जमीन खो दी और इसलिए घोड़ों की देखभाल करने की उनकी क्षमता खो गई और कई मारवाड़ी घोड़ों को पैक घोड़ों के रूप में प्रशिक्षित किया गया, जिसका मतलब सामान के साथ ऊंचे पहाड़ों पर यात्रा करना है। यह नस्ल 20वीं शताब्दी तक विलुप्त होने के कगार पर थी, क्योंकि महाराजा उम्मेद सिंह जी ने मारवाड़ी घोड़ों को बचाया था, जिसके बाद उनके पोते महाराजा गज सिंह ने इसे अपनाया। शाही जुलूसों से लेकर पारंपरिक समारोहों तक ये घोड़े अनुग्रह और बड़प्पन के प्रतीक मारवाड़ी संस्कृति का एक अभिन्न अंग बन गए हैं। तो अगले एपिसोड के लिए बने रहें, क्योंकि हम मारवाड़ी घोड़ों के मनोरम इतिहास में अपनी यात्रा जारी रखेंगे। लाइक करना, सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन घंटी दबाना न भूलें ताकि आप अगली किस्त न चूकें। तब तक अपना ख्याल रखना, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।